स्टूडेंट्स, हम डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंट न्यूज़ के बारे में। स्टूडेंट्स, newspaper का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करने से पहले प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे प्रैक्टिस करेंगे। स्टूडेंट, क्वेश्चन के अंदर आपको कुछ मार्शल आर्ट्स है वो दिया गया है, उनको मैच करवाया गया है किसी स्टेट के साथ में, क्या उस स्टेट के अंदर इस मार्शल आर्ट का जो प्रैक्टिस है आपको देखने के लिए मिलता है। तो आप देखिए, अगर आपको मार्शल आर्ट्स के पर्सपेक्टिव से नहीं पता है तो आपका जो आर्ट एंड कल्चर का जो बुक है उसमें जाके इनको ज़रूर से रीड कीजिए। इनसे रिलेटेड जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है आपको ज़रूर से पता होना चाहिए। स्टूडेंट, हो सकता है कि प्रीलिम्स के पेपर के अंदर में मार्शल आर्ट्स के पर्सपेक्टिव से जो क्वेश्चन है वो पूछ लिए जाएँ। स्टूडेंट्स, फर्स्ट है यहाँ पे कलारी पयत्तु के बारे में मेंशन किया गया है। आप देखिए, कलारी पयत्तु के बारे में हमने काफ़ी बार newspaper के अंदर भी रीड किया है। रिसेंटली गवर्नमेंट के द्वारा कलारी पयत्तु को एज ए मार्शल आर्ट को प्रमोट करने के पर्सपेक्टिव से और भी कुछ मार्शल आर्ट्स हैं जिनको कि यूथ गेम्स के अंदर में ऐड किया गया था। तो स्टूडेंट, जो कलारी पयत्तु का जो प्रैक्टिस है आपको केरला के अंदर देखने के लिए मिलता है। कल का जो newspaper डिस्कशन है उसके अंदर भी हमने रीड किया था कि केरल के अंदर जब ओणम का जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है तो आप देखिए उसके क्लोजिंग के समय में आपको जो डिफरेंट डिफरेंट डांस का जो प्रैक्टिस है वो देखने के लिए मिलती है। उस दौरान में भी आपको जो कलारी पयत्तु जो मार्शल आर्ट है उसका यूज है वो देखने के लिए मिलेगा। सेकंड, आप देखिए कि ठेंगथा नाम का जो मार्शल आर्ट है उसके पर्सपेक्टिव से मेंशन किया गया है। स्टूडेंट, जो ठेंगथा नाम का मार्शल आर्ट है उसका प्रैक्टिस आपको देखने के लिए मिलता है मणिपुर के अंदर में। मणिपुर के अंदर थ्री मार्शल आर्ट्स है जिनका प्रैक्टिस किया जाता है। एक स्टूडेंट ठेंगता है। ठेंगता के जस्ट अपोजिट आप देखिए कि सरित सड़क है। सरित सड़क के अंदर में आपको किसी भी तरीके का जो वेपन है मार्शल आर्ट की प्रैक्टिस के दौरान में वो हैंड कम्बैट के रूप से आपको देखने के लिए मिलेगा। फिर स्टूडेंट्स, उसके अलावा आप देखिए कि छेबी गटका नाम का भी एक मार्शल आर्ट है जिसको प्रैक्टिस किया जाता है मणिपुर के अंदर में। गटका नाम का मार्शल आर्ट के बारे में अगर हम रीड करें तो स्टूडेंट्स इसको पंजाब के अंदर प्रैक्टिस किया जाता है। गुरु गोविंद सिंह के समय से ही आप देखिए कि इनको प्रमोट किया गया था गटका नाम का जो मार्शल आर्ट है उसको। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम गटका के बारे में रीड करें तो आप देखिए कि पंजाब के अंदर एक फेस्टिवल भी सेलिब्रेट किया जाता है जिसको कि हम होला मोहल्ला फेस्टिवल के नाम से जानते हैं। होला मोहल्ला जो फेस्टिवल है उसको बेसिकली आनंदपुर साहिब का जो रीजन है उसके अंदर इसका जो सेलिब्रेशन आपको पीक के रूप से देखने के लिए मिलता है। तो स्टूडेंट्स वहाँ पे जो गटका नाम का जो मार्शल आर्ट है उसका स्टिल आपको जो प्रैक्टिस है वो देखने के लिए मिलेगा। तो आप देखिए कि एक जो मार्शल आर्ट है वो यहाँ पे करेक्टली मैच है, जिसलिए यहाँ पे जो आंसर है वन ओनली आपको देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से कुछ फैक्ट्स है उनको भी यहाँ पे डिस्कस करते हैं। आप देखिए कि यूएनईपी के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है, यूनाइटेड नेशन जो इन्वायरमेंट प्रोग्राम है उसके पर्सपेक्टिव से। 1972 के समय एक समिट होती है स्टूडेंट जिसको कि United Nation conference summit on the human environment के पर्सपेक्टिव से जाना गया है। तो उसी के थ्रू 1972 के समय आपको United United Nation environment programme है, यूएनईपी है, उसका इस्टेब्लिशमेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। आप देखिए कि यूएन का एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर आपको अफ्रीका के अंदर देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा एक यूएन हैबिटाट भी है जिसको कि 1978 के समय सेटअप किया गया था। तो स्टूडेंट जो यूएन एनवायरनमेंट प्रोग्राम इसका हेडक्वार्टर आपको नैरोबी केन्या के अंदर देखने के लिए मिलता है।
स्टूडेंट्स, यूएनईपी के द्वारा WMO world meteorological organisation के साथ मिलते हुए आईपीसीसी है उसको सेटअप किया गया, intergovernmental panel on climate change, जिनके द्वारा जो रिपोर्ट्स हैं फोर, फोर इयर्स के बेसिस पे एक रिपोर्ट है उसको निकाला जाता है आईपीसीसी के द्वारा। आईपीसीसी का जो रिपोर्ट्स हैं आपको क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग में ही देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट्स, कुछ रिपोर्ट्स हैं जिनको कि एनुअल बेसिस के ऊपर में यहाँ पे यूएन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा भी रिलीज किया जाता है, जिसके अंदर एक आपको एमिशन गैप रिपोर्ट है, ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक है। इसके अलावा students investment into a healthy planet का जो रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट आपको यूएनईपी के थ्रू देखने के लिए मिलता है। हमारा जो फिफ्थ जून का जो डे है, आज का ही जो दिन है, आप देखिए इसको एनवायरनमेंट डे के रूप से हम सेलिब्रेट करते हैं। उसका भी जो सेलिब्रेशन है आपको यूएनईपी के थ्रू ही देखने के लिए मिलेगा। स्टूडेंट 2024 का जो यहाँ पे एनवायरनमेंट डे का जो सेलिब्रेशन है उसका मेन थीम क्या है? मेन थीम है ये स्टूडेंट्स हमारा जो लैंड का जो रिस्टोरेशन है उसके पर्सपेक्टिव से। और आप देखिए कि होस्ट कंट्री है 2024 का जो इन्वायरमेंट प्रोग्राम है उसका होस्ट कंट्री है सऊदी अरेबिया, कि लैंड को रिस्टोर करना है। स्टूडेंट्स अगर रिस्टोरेशन के पर्सपेक्टिव से हम रीड करें तो आप देखिए कि हमारे यहाँ पे एक ट्राइबल कम्युनिटी है, आपको एक ट्राइबल कम्युनिटी देखने के लिए मिलती है गुजरात का जो कच्छ का जो रीजन है वहाँ पे। तो आप देखिए कुछ ट्राइबल कम्युनिटी के द्वारा बन्नी नाम का एक ग्रास लैंड है उसको लगाया जाता है और ये जो बन्नी ग्रास लैंड है लैंड के रिस्टोरेशन के अंदर इसका जो वर्क है आपको देखने के लिए मिलेगा। तो इस तरीके से आपको कुछ एग्जाम्पल्स हैं वो भी ज़रूर से पता होना चाहिए। Newspaper का जो डिस्कशन है उसको स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स इलेक्शन का जो रिजल्ट है, जनरल इलेक्शन का जो रिजल्ट है वो अनाउंस हुआ है। तो आप देखिए मैक्सिमम Newspaper के अंदर में जो न्यूज़ हैं, 98% जो न्यूज़ है आप देखिए कि मैक्सिमम आपको न्यूज़ देखने के लिए मिलेंगी इलेक्शन के रिजल्ट के ही पर्सपेक्टिव से। हमारे एग्जाम के पर्पज़ से जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स आपका जहाँ पे भी जो असेंबली हुआ करता है आप देखिए कि वहाँ पे वोट्स का जो काउंटिंग का जो प्रोसेस है वो आपको देखने के लिए मिलता है। वोट्स का जो काउंटिंग है उसको किसके द्वारा एडमिनिस्टर किया जाता है? रिटर्निंग ऑफिसर के द्वारा। जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंसी का जो रिटर्निंग ऑफिसर है उसके द्वारा कंप्लीट जो काउंटिंग है उसका एडमिनिस्ट्रेशन आपको देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स लास्ट के अंदर में जब जो पर्सन विनर होता है उसको जो सर्टिफिकेट इश्यू किया जाता है वो भी आपको रिटर्निंग ऑफिसर के ही थ्रू देखने के लिए मिलेगा, जो कि आप देखिए कि इलेक्शन कमीशन के एक ऑफिशियल के रूप से यहाँ पे वर्क किया करते हैं इलेक्शन साइकिल के दौरान में। इलेक्शन प्रोसेस के दौरान में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को इंश्योर करना हो, स्मूथ वे में इलेक्शन को कंडक्ट करवाना हो, जो पर्सन्स के द्वारा इलेक्शन कंटेस्ट किया गया है उनके नॉमिनेशन पेपर को चेक करना हो, यहाँ पे नॉमिनेशन पेपर को रिजेक्ट करना हो, ये सब जो वर्किंग प्रोसेस आपको रिटर्निंग ऑफिसर के ही लीडरशिप के अंदर देखने के लिए मिलता है। स्टूडेंट्स रिजल्ट यहाँ पे अनाउंस हुआ, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को जो कंप्लीट मेजोरिटी है, जो एब्सोल्यूट मेजोरिटी है वो यहाँ पे रिसीव नहीं हुआ है। तो आप देखिए कि यहाँ पे अलायंस का जो गवर्नमेंट है आपको देखने के लिए मिलेगा, अलायंस का जो गवर्नमेंट है वो फॉर्म होगा इस दौरान में। तो student this is all the information election results के पर्सपेक्टिव से है। किस स्टेट के अंदर किस तरीके का रिजल्ट रहा, किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना सीट रहा, ये हमारे एग्जाम के पर्पज़ से नहीं इम्पोर्टेंट है।
इलेक्शन से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन आपको और कुछ रीड करना हो तो आप इसके बारे में रीड करना आज के newspaper के अंदर में। स्टूडेंट्स नेक्स्ट न्यूज़ आप देखिए कि चाइनीज़ जो यहाँ पे लूनार के रिगार्डिंग में इनका एक मिशन है उसके पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया है। तो स्टूडेंट चाइनीज़ जो स्पेस एजेंसी है उनके द्वारा चैंग सिक्स नाम का एक लूनार जो मिशन है उसको सेंड किया गया। इसका बेसिक टारगेट क्या है कि यहाँ पे जो मून का जो फार फार का जो रीजन है, जो आप देखिए कि डार्क रीजन है, उस रीजन के अंदर में इनके द्वारा लैंड किया गया है और इनके द्वारा जो सैंपल को जो कलेक्ट करते हुए वापस अर्थ के लिए रिटर्न किया जाएगा। चैंग सिक्स आपको एक जो लूनार मिशन है वो देखने के लिए मिलता है चाइना का जो स्पेस एजेंसी है उनके थ्रू में। तो स्टूडेंट्स आपको ये जो मिशन है वो ज़रूर से पता होना चाहिए। आप देखिए कि जो चैंग सिक्स है वो क्या है। चैंग सिक्स बेसिकली चाइनीज़ जो गोडेस है उनके नेम के ऊपर में ये जो मिशन है उनका नेम आपको देखने के लिए मिलेगा। इंडिया के पर्सपेक्टिव से अगर हम रीड करें तो आप देखिए कि लूनार के रिगार्डिंग में या मून के पर्सपेक्टिव से हमने सेंड किया है। चंद्रयान मिशन आपको देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि जो चंद्रयान फर्स्ट मिशन है, चंद्रयान फर्स्ट मिशन है टू थाउजेंड सेवन एट के समय आपको देखने के लिए मिलेगा। उसका जो लैंडिंग पॉइंट है उसका क्या नाम हुआ करता था स्टूडेंट? जवाहर पॉइंट आपको उसका लैंडिंग पॉइंट का नाम देखने के लिए मिलता है। चंद्रयान सेकंड है जिसको कि 2019 के समय सेंड किया गया था। आप देखिए कि उसका जो लैंडिंग पॉइंट का जो नाम है उसका लैंडिंग पॉइंट का नाम आपको तिरंगा देखने के लिए मिलता है। आप देखिए कि ये जो मिशन है वो सक्सेसफुल नहीं हो सका था। इसके कुछ पार्ट के अंदर में आपको जो सक्सेस है वो नहीं देखने के लिए मिलती है, कुछ पार्ट के रिगार्डिंग जो सक्सेस है आपको देखने के लिए मिलेगा। तो कंप्लीट जो सक्सेस है वो आपको चंद्रयान सेकंड के अंदर नहीं देखने के लिए मिलता है। फिर चंद्रयान थ्री के बारे में रीड करते हैं, 2023 के समय इसको सेंड किया गया। लैंडिंग पॉइंट का नेम क्या था स्टूडेंट? शिव शक्ति आपको लैंडिंग पॉइंट का जो नेम है वो देखने के लिए मिलता है। ट्वेंटी थर्ड अगस्त का वो दिन है जिस दिन हमारा चंद्रयान थर्ड मिशन है वो लैंड किया था मून के सरफेस के ऊपर में। तो आप देखिए कि ट्वेंटी थर्ड अगस्त को नेशनल स्पेस डे के रूप से भी सेलिब्रेट किया जाता है। नेशनल स्पेस डे के रूप से भी टू यहाँ पे साइंस से रिलेटेड डेज हैं जिनको कि रिकॉग्नाइज किया गया गवर्नमेंट के द्वारा 2023 के समय में। एक आप देखिए कि इलेवन मई का जो डे है उसको टेक्नोलॉजी डे के रूप से इलेवन मई के ही दौरान में हमने पोखरण के अंदर जो न्यूक्लियर टेस्ट है 1998 के समय कैरी किया गया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्टूडेंट्स वर्ल्ड के पर्सपेक्टिव से जो न्यूज़ है उसको मेंशन किया गया है। आप देखिए कि श्रीलंका के अंदर में मानसून के दौरान में हैवी जो रेनफॉल है वो देखने के लिए मिला, तो उसके अंदर में जो आर्मी है उसको डिप्लॉय किया गया है। एग्जाम के पर्पज़ से नहीं इम्पोर्टेंट है। यूएसए के द्वारा कंबोडिया के साथ में जो रिलेशंस है उनको स्ट्रेंथन करने का कोशिश किया गया है। यूएस के जो बेसिकली पॉलिटिकल जो पर्सन है वो यहाँ पे विजिट के लिए भी गए हैं, ये भी एग्जाम के पर्पज़ से इम्पोर्टेंट नहीं है। वेत वियतनाम और कंबोडिया का आपको कुछ यहाँ पे प्रेजेंट समय में इश्यू है वो देखने के लिए मिलता है, डैम का जो कंस्ट्रक्शन है उसके पर्सपेक्टिव से। तो वियतनाम और कंबोडिया का जो लोकेशन है उसको एक बार ज़रूर से देखना। आप देखिए कि चाइना का भी एक इम्पोर्टेंट रोल है इस एरिया के अंदर में, वियतनाम है, लाओस है, कंबोडिया का जो रीजन है उसके अंदर में।
नेक्स्ट अगर हम बात करें फिलीपाइंस के अंदर में, आप देखिए कि वोल्कनो इरप्शन देखने के लिए मिला है सेंट्रल पार्ट ऑफ फिलीपाइंस के अंदर में। फिलीपाइंस एग्जाम के पर्सपेक्टिव से अगर हम रीड करें तो क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो आप देखिए कि रमन मैग्सेसे अवार्ड के बारे में आपने रीड किया होगा, फिलीपाइंस की जो गवर्नमेंट है उनके द्वारा ही दिया जाता है। काफ़ी सारे इंडियंस को आपको रमन मैग्सेसे अवार्ड है समय समय पे देखने के लिए मिलेगा। एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में जब हम रीड करते हैं तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो भी फिलीपाइंस का जो मनीला है वहाँ पे सिचुएटेड है। इंटरनेशनल जो राइस रिसर्च इंस्टीट्यूशन है उसका भी हेडक्वार्टर आपको फिलीपाइंस के अंदर ही देखने के लिए मिलेगा। और students international rice research institution के द्वारा वर्ल्ड फूड प्राइज है उसको भी दिया जाता है। तो आप देखिए कि हमारे जो एम एस स्वामीनाथन सर हैं उनको वर्ल्ड फूड प्राइज है वो दिया गया था। नेक्स्ट स्टूडेंट्स इंडिया जो चाइना और पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से एग्जाम के पर्पज़ से इम्पोर्टेंट नहीं है। इनके द्वारा एक एयर का जो रूट है उसको भी डेवलप किया गया है कि एयर के थ्रू जो कार्गो है उसको सप्लाई किया जाए। इजराइल के द्वारा कुछ होस्टेज है उनको मार दिया गया बेसिकली रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान में, तो उसके रिगार्डिंग में डिस्कशन है एग्जाम के पर्पज़ से ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। यूएसए के पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा कहा गया कि असाइलम सीकर्स हैं या जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनके पर्सपेक्टिव से कुछ डिसीजन है उनके द्वारा लिया जाएगा, तो अभी वो डिसीजन लिया नहीं गया है, एग्जाम के पर्पज़ से नहीं इंपॉर्टेंट है। रसिया के द्वारा बताया गया है कि यूक्रेन के अंदर में जो वेस्टर्न पावर्स के जो ट्रेनर्स हैं जिनके द्वारा यूक्रेन का जो आर्मी है उसको ट्रेन किया गया, उनको भी हो सकता है कि आने वाले समय में रसिया के द्वारा अटैक किया जाए, एग्जाम के पर्पज़ से ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है। चाइना और आप देखिए कि फिलीपाइंस का जो साउथ चाइना सी है, साउथ चाइना सी है उसके पर्सपेक्टिव से आपको डिफरेंट काइंड ऑफ डिबेट है वो देखने के लिए मिलती है, इनका डिस्प्यूट भी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये कंटिन्यूस न्यूज़ के अंदर में है। नेक्स्ट आप देखिए कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर में जो पर्सनस हैं, जो सिटीजन्स हैं, उनका जो संख्या है वो काफ़ी कम आपको देखने के लिए मिलता है डिफेंस सेक्टर के अंदर रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग में। तो इनके द्वारा जो फाइव आईज, जो फाइव आईज का एक अलायंस है, फाइव कंट्रीज का एक अलायंस है, आप देखिए वर्ल्ड वॉर सेकेंड के समय एक अलायंस क्रिएट हुआ था यूएसए और यूके के बारे में। यूएस और यूके के द्वारा ये अलायंस को क्रिएट किया गया इनिशियल फेज के अंदर में कि जो इंटेलिजेंस है उसको शेयर किया जाएगा दोनों कंट्रीज के द्वारा वर्ल्ड वॉर सेकेंड के दौरान में। बट आप देखिए कि लेटर फॉर्म के अंदर में न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड के अलावा ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया है, और उसके बाद में आपको जो कनाडा है, ये फाइव कंट्रीज का एक अलायंस है जिसके अंदर इंटेलिजेंस का जो शेयरिंग है वो किया जाता है। तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो मिलिट्री का जो रिक्रूटमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए जो पर्सनस है वो नहीं है, इसी वजह से जो नॉन सिटीजन रेजिडेंट है, जो फाइव आईज अलायंस है, उनको भी ऐड किया जाएगा यहाँ पे डिफेंस सेक्टर के अंदर में। तो this is all the information related to the today's newspaper. आज कुछ ज़्यादा न्यूज़ है वो नहीं था इलेक्शन के रिजल्ट की वजह से, तो इन सबको हमने डिस्कस किया। आप इसको रीड कीजिए, रिवाइज कीजिए, जो भी इन्फॉर्मेशन आपको मिला है उसको नोट डाउन कीजिए। Thank you students, thank you very much.